Welcome to AtoZ study point. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. So let start the video. आज की क्लास हम देखेंगे class 10th की गणित पाठ्यपुस्तक का सॉल्यूशन करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहे। और ये चैप्टर आपका कौन सा रहेगा, 2, और इसमें क्या पढ़ रहे हैं, बहुपद। तो पिछले वीडियो को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से देखें। आज प्रश्नावली 2.2 का अध्ययन करेंगे। आइए क्लास को शुरू करते हैं। शून्य ज्ञात करें।
देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में है दो नंबर क्वेश्चन, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्या है। तो फर्स्ट में देख रहे हैं वन बाई फोर है और इसका वन है, तो इसको हम सॉल्यूशन के साथ हल करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहे, सारे क्वेश्चन आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो आप अपना कॉपी कलम को खोलें और प्रैक्टिस को करें। तो यहाँ से हल आपका शुरू होता है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, तो क्योंकि आपको जानना चाहिए आपका ये अल्फा और बीटा का मान दिया हुआ है और उसको हमको क्या करना है, आगे हमको पुटअप करना है बहुपद के रूप में। तो इसको कैसे करेंगे, तो यहाँ लिखिए इसको x square minus alpha plus beta और x plus alpha into beta. ये द्विघात बहुपद बनाने का ये आपका सूत्र है, इस सूत्र का फॉलो करेंगे। ये आपका क्या कर रहा है, ये आपका शून्यकों के योग, ये शून्यकों के योग है और गुणनफल ये है। यानी कहने का मतलब है alpha plus beta equal to आपका वन बाई फोर है और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू आपका माइनस वन है, ये इसमें आपको कहा जा रहा है। इस तरह से बच्चों अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे। आइए इसको सॉल्यूशन को साथ आगे बढ़ते हैं। लिखेंगे यहाँ पर x square alpha plus beta, alpha plus beta का वैल्यू कितना है, वन बाई फोर है, ब्रैकेट में यहाँ बगल में एक्स है, एक्स लिखिए, प्लस अल्फा इंटू बीटा है, तो अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू क्या है, माइनस आपका वन है, इक्वल टू क्या हो गया, जीरो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, ये फोर और यहाँ एक्स है, इसको क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका गुना हो जाएगा, तो यहाँ आपको गुना करना होगा। तो चलिए इसको गुना करके अच्छी तरह से देखेंगे, समझने का भी प्रयास करेंगे। चलिए इसको पहले तोड़ लेते हैं। ये क्या हो गया आपका एक्स स्क्वायर माइनस ये हो गया one by four x plus minus one equal to zero हो गया। तो यहाँ क्या करेंगे, इसको गुना कर देंगे ना, यहाँ क्या होगा फोर एक्स स्क्वायर माइनस, अब आपका यहाँ वन है तो वन लिखाता नहीं है, यहाँ आप लिखेंगे एक्स, और यहाँ क्या हो गया माइनस फोर और वन को गुना करेंगे तो क्या होगा फोर हो जाएगा, और प्लस माइनस माइनस होता है वो आपको लिखना है। तो ये इक्वल टू क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। और यहाँ क्या आपका है, आप देख रहे हैं ये आपका फोर है, तो नीचे में आपको क्या लिखना होगा, फोर लिखना होगा। और इसको लिखने के बाद अब आपका समीकरण क्या आता है उस चीज़ को देखें। तो यहाँ पर आपका समीकरण आता है four x square minus x और माइनस फोर इक्वल टू जीरो। ये बच्चों आपका आंसर हो गया, क्योंकि ये फोर और ये फोर ये जीरो, इधर से यदि क्रॉस मल्टीप्लिकेशन गुना करते हैं ये आपका जीरो हो जाता है और समीकरण जो बनाते हैं द्विघात समीकरण का बहुपद, ये आपका बच्चों आंसर हो गया। इस तरह से बनाएंगे। अगर आपको किसी तरह की डाउट है तो चलिए दो नंबर में आपका कंफ्यूज को कंप्लीट कर देते हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। दो नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो दो नंबर क्वेश्चन आपका है रूट टू और आपका है एक बटा तीन, यानी शून्यकों का योग आपका रूट है, रूट टू है और गुणनफल आपका एक बटे तीन है। तो इसको बनाएंगे कैसे, इसका वैल्यू आप जान रहे हैं, alpha plus beta equal to का वैल्यू है रूट टू और अल्फा इंटू बीटा का आपका क्या है one by three put up मान दिया हुआ है। तो इसको क्या करेंगे, जैसे इसको बनाए इसी चीज़ को आपको लिखना होगा और इसी पर आपको पुटअप करना है। चलिए इसको सॉल्यूशन यहाँ से मेरा शुरू होता है, तो इसको लिख देंगे एक्स स्क्वायर, जो भी लिखा है इसी को लिखना है, x square minus alpha plus beta और एक्स लिखिए plus alpha into beta equal to zero. अब यहाँ जो भी पुटअप मान है इसको यहाँ पर सजा दीजिए, जो जो आपका दिया हुआ है। तो यहाँ पर लिखेंगे क्या, x square minus alpha plus beta है, तो अल्फा और प्लस बीटा का वैल्यू कितना है, रूट टू यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, रूट टू को लिख लीजिए। यहाँ पर रूट टू हो गया, ब्रैकेट को बंद कीजिए, यहाँ एक्स है तो यहाँ पर आपको एक्स लिखना होगा, प्लस और ये गुणनफल जो दिया है एक बटा तीन है, तो यहाँ पर लिखिए एक बटा तीन और बराबर क्या होगा, यहाँ जीरो हो जाएगा। अब इसको यदि यहाँ से सॉल्यूशन किया जाता है तो सॉल्यूशन करने के बाद यहाँ देखिए एक्स स्क्वायर और आपका यहाँ पर रूट है, तो इसको क्या करेंगे, रूट टू आपका एक्स होगा, तो यहाँ पर आपको लिखना होगा root two x plus one by three हो गया, इक्वल टू जीरो हो गया। तो इसको आप क्या करेंगे, ये आपका देखिए बट्टा में है, तो बट्टा में जब है इसको आपको क्या करना है, इसको तो आपको नीचे में लघुत्तम लेना है, इस तरह से इसको लघुत्तम ले लीजिए। लघुत्तम जब इसको लेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, इसका ये गुणनफल हो जाएगा, तो यहाँ पर लिखेंगे थ्री एक्स स्क्वायर माइनस फिर ये गुना हो जाएगा तो थ्री टू एक्स प्लस आपका हो जाएगा, और यहाँ आपका क्या है वन है, तो यहाँ पर वन रहेगा इक्वल टू जीरो। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, थ्री और जीरो गुना करेंगे तो क्या होगा, ये आपका जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका वैल्यू क्या आता है, तो three x square minus three root two x plus one equal to zero. तो यही बच्चों आपका आंसर हो गया। इस तरह से बनाने का प्रयास करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। थ्री नंबर में क्वेश्चन का रहा है योग आपका दिया हुआ है जीरो और इसका रूट फाइव दिया है गुणनफल। तो इसको उसी माध्यम से द्विघात समीकरण को बनाएंगे। तो इसका क्या आता है, alpha plus beta equal to क्या आ गया जीरो, और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू क्या आ गया रूट पाँच हो गया। जब ये वैल्यू मेरे पास अवेलेबल है तो हम द्विघात समीकरण को बना सकते हैं। तो कैसे बनेंगे, देखिए सॉल्यूशन आपका यहाँ से शुरू होता है। यहाँ पर लिख लीजिए एक्स स्क्वायर और यहाँ अल्फा plus beta bracket बंद एक्स लिखिए plus alpha into beta equal to zero. ये आपको लिखना होगा क्योंकि हम द्विघात समीकरण को बना रहे हैं तो इसमें आपको लिखना होगा। तो अब यहाँ पर लिख लिए x square minus alpha plus beta है जीरो है, तो यहाँ जीरो लिखिए, यहाँ एक्स लिखिए प्लस अल्फा इंटू बीटा का मान कितना है रूट फाइव, तो यहाँ पर आप root five equal to zero आप लिखना होगा। अब यहाँ पर देखिए, देखने वाली बात है कि यहाँ अब सॉल्यूशन करते हैं तो ये होता है एक्स स्क्वायर हो जाता है, एक्स स्क्वायर और माइनस ये जीरो में यदि इसको गुना करते हैं तो क्या होता है जीरो हो जाता है, जीरो का मान नहीं लिखा जाता है। तो अब इसको यहाँ पर आपको लाना होगा, कितना हो गया रूट फाइव हो गया और इक्वल टू क्या हो गया जीरो हो गया, तो यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से बनाने का प्रयास करेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर की अगर बात करते हैं तो फोर नंबर में क्वेश्चन दिया है, योग दिया है वन और गुणनफल दिया है वन, यानी समझिए कि अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू आपका दिया है वन और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू दिया है वन, यानी दोनों का वैल्यू दिया है वन। तो बनाएंगे कैसे, किस सूत्र पर, तो वही सूत्र को फॉलो करिए, x square alpha plus beta x plus alpha into beta equal to zero. अब इस सबको पुटअप कर दीजिए, एक्स स्क्वायर यहाँ वन है तो वन लिखिए, प्लस यहाँ भी वन लिखिए, इक्वल टू जीरो आपका हो गया। अब आगे के समीकरण को हम कैसे हल करेंगे इसमें, ये देखिए, तो इसका क्या होगा एक्स स्क्वायर माइनस इसको इसको गुना करें कितना होगा एक्स हो जाएगा, और यहाँ क्या होगा प्लस है, plus one equal to zero. बच्चों यही आपका आंसर हो गया। बहुत ही सरल ढंग से आपको बता रहे हैं, उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ गए हैं, आपका योग दिया है माइनस एक बटे चार और इसका गुणनफल कितना दिया है वन बाय फोर है। तो सूत्र हम किस पर पुटअप किए, इसी पर बना रहे थे, तो इसी को आपको लिखना होगा। लिखिए x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta equal to zero, ये आपको लिखना होगा। अब यहाँ लिखने के बाद इस मान को पुटअप कर दीजिए, x x alpha plus beta, alpha plus beta आपका ये कि माइनस वन बाई फोर है, तो यहाँ पर लिख लीजिए minus one by four, bracket को बंद कीजिए, एक्स है एक्स लिखिए, प्लस अल्फा इंटू बीटा है वन बाई फोर, इसको one by four equal to zero लिख लीजिए। अब आगे के सॉल्यूशन को आप पूरा करेंगे तो कैसे इसको बनाएंगे ये देख लीजिए। तो यहाँ आपका नीचे फोर है, तो ये आपका क्या होगा लघुत्तम निकाल देना है, तो यहाँ पर फोर का हम लघुत्तम निकालते हैं। अब इसको आगे की प्रक्रिया को पूरा करते हैं। अब इससे इसको भाग देंगे तो कितना होगा फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ क्या होगा प्लस है माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और यहाँ क्या है वन है, तो यहाँ हो जाएगा आपका एक्स, क्योंकि इससे गुना करते हैं तो एक्स ही होता है, और प्लस यहाँ वन है तो वन होगा और इक्वल टू जीरो हो जाएगा। ये फोर फोर का हम क्या किए लघुत्तम को निकाल दिए। अब यहाँ देखिए फोर आपका जैसे दिया है तो फोर और इससे जो गुना करेंगे जीरो से क्या हो जाएगा वो जीरो मान हो जाएगा। तो आपके पास क्या रहा four x square plus x plus one. तो बच्चों यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से इसको बनाने का प्रयास करेंगे, या आगे में जीरो भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके छठा नंबर क्वेश्चन क्या बता रहा है, योग आपका दिया फोर और गुणनफल दिया है वन, तो इसको बनाएंगे बच्चों कैसे, तो घबराइएगा नहीं। ये alpha plus beta equal to four है और यह alpha into beta equal to one है, तो द्विघात बहुपद आपको बनाना है। तो द्विघात बहुपद बनाने के लिए आप सूत्र को जान रहे हैं, तो यहाँ पर लिख लीजिए x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta equal to zero. अब यहाँ जो अल्फा प्लस बीटा है तो इसका वैल्यू यहाँ लगा दीजिए और अल्फा इंटू बीटा तो इसका वैल्यू यहाँ पर लगा दीजिए। आइए इसको अच्छी तरह से बनाते हैं। X square minus alpha plus beta equal to four, bracket बंद है तो एक्स लिखिए, और alpha into beta equal to one है तो यहाँ जीरो लिख लीजिए। आप क्या करेंगे, x square minus four x हो गया और प्लस वन हो गया इक्वल टू जीरो। तो बच्चों यही आपका इक्वेशन आ गया, यही आपका आंसर हो गया, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस तरह से देखिए आपका पेज नंबर 2.2 कंप्लीट हो जाता है। पिछले वीडियो को नहीं देखेंगे तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक है, वहाँ से आप वीडियो को देखें। Thank you.